हाय फ्रेंड्स, जब भी हम टूर एंड ट्रैवल का नाम लेते हैं तो हमारे दिमाग में क्या आता है? यही आता है ना कि वेकेशंस पे जाना, छुट्टियां मनाना, एंजॉय करना। लेकिन क्या आपको पता है कि यही एक्टिविटी एक राइजिंग इकोनॉमी के अंदर मैसिव मैसिव रेवेन्यू जनरेटर बन जाती है। क्यों? क्योंकि दोस्तों सिर्फ इंडिविजुअल ट्रेवल्स के बारे में मत सोचिए, ये सोचिए कि जब ट्रैवल एंड टूरिज्म बढ़ती है तो बिजनेस ट्रैवल भी बढ़ती है, और जब बिजनेस ट्रैवल बढ़ती है तो ओवरऑल इंडस्ट्री, जो होटल इंडस्ट्री है वो तेजी से ग्रो करती है। और इसीलिए जो होटल इंडस्ट्री है वो आने वाले समय में एक अच्छे ग्रोथ के लिए तैयार है। और दोस्तों आज इस वीडियो में हम इंडस्ट्री के चार सबसे बड़े टॉप स्टॉक्स को साइड बाय साइड कंपेयर करने वाले हैं और वीडियो के लास्ट तक आप साफ तौर पे समझ जाएंगे कि होटल इंडस्ट्री का किंग कौन है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं एक comparative study Indian hotel industry की इस वीडियो में। Let's begin sagarnomics. सो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आगे देखते हैं चार कंपनीज को साइड बाय साइड कंपेयर करें होटल इंडस्ट्री को। उससे पहले आप अपना काम कीजिए, वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, क्योंकि लाइक बटन दबाना आप भूल जाते हो बाद में, इसलिए पहले लाइक करिए फिर आगे बढ़िए, ठीक है। और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी अगली वीडियो मिलेगी कैसे आपको, इसलिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कीजिए, क्योंकि निष्पक्ष, ईमानदारी और रिसर्च से बनी हुई कंटेंट आपको बहुत कम जगह, जगह मिलेगी। और आपके भाई पे विश्वास रखिए, हमेशा आपको ऑनेस्ट ही अपना व्यू देगा, कभी बायस्ड व्यू नहीं देगा। शुरू करते हैं चार स्टॉक्स को एनालाइज करने का। आपके स्क्रीन पर चारों स्टॉक्स ये रहे। पहला है राजा of Indian hotel industry, Indian hotels, दूसरा है लेमन ट्री होटल्स, तीसरा है Mahindra holiday and resort centre resort India, चौथा है ई I H limited. अब आप ये कहेंगे कि सर ये महिंद्रा हॉलीडेज क्यों ले रहे हैं, ये तो होटल इंडस्ट्री में है ही नहीं। तो भाई ऐसा है कि ये डायरेक्टली होटल इंडस्ट्री में नहीं है, लेकिन ये उसी मार्केट को सेगमेंट करते हैं, उसी को केटर करते हैं, ठीक है। तो जो लोग इंडिविजुअल ट्रेवलर्स हैं या जो लोग बिजनेस या कॉर्पोरेट ट्रेवलर्स हैं, उनको ये चारों कंपनीज केटर करती है, ठीक है। तो चलिए इनका कंपैरिजन शुरू करते हैं। तो <clears throat> ये मेरा कहने का मतलब है, अगर कोई होटल में नहीं रुकेगा तो रिजॉर्ट में रुक गया तो कौन सी बड़ी आफत आ गई, वो भी तो होटल का जैसा ही काम कर रहा है, वो भी तो पर डे का चार्ज करते हैं। हो सकता है वहाँ स्विमिंग पूल बाहर की तरफ हो या कुछ और फैसिलिटीज हो, बट ओवरऑल चारों कंपनीज लगभग सेम इंडस्ट्री में है, ठीक है। चलिए कंपेरिजन शुरू करें। पहला काम, सबसे पहले देखिए साइज किसकी बड़ी है। तो देखिए दोस्तों 91,000 करोड़ के हिसाब से इंडियन होटल्स तो सबसे बड़ी है। बाकी सारी कंपनीज की सारी मार्केट कैप को जोड़ करके तीन से मल्टीप्लाई कर दें, दो से मल्टीप्लाई कर दें तो भी यही बड़ी रहेगी, टू से कर दें तो भी। तो देखिए lemon hotel, lemon tree hotel 11,000 crore की मार्केट कैप और 10,000 करोड़ से कम की मार्केट कैप महिंद्रा की है, और EIH जो अपने आप में बड़ा नाम है 28,000 करोड़ की मार्केट कैप के साथ में ये सेकंड लार्जेस्ट कंपनी है EIH। इसके होटल्स बहुत देखे होंगे आपने। करंट प्राइस की बात करें तो देखिए ये 646 पे है, ये 147 सबसे सस्ता मिल रहा है लेमन ट्री होटल, 479 पे महिंद्रा हॉलीडेज और EIH 448, चारों ही लेस देन 1000 पे अवेलेबल है। That means they are affordable shares. Next stock की प्राइस टू अर्निंग रेशियो की बात करें तो देखिए ये ओवरऑल इंडस्ट्री के लगभग uh, मतलब ये तीनों स्टार्स जो है वो 70-80% की रेंज में प्राइस टू अर्निंग को लेके चल रहे हैं, लेकिन EIH होटल इस मामले में बाजी मार ले जाता है क्योंकि EIH होटल का पीई रेशियो कम है। पर दोस्तों मैंने बहुत सारे मेरे मित्र जो हैं उनसे मैंने बात भी करते करता हूं, बहुत सारे लोग क्वेश्चंस भी पूछते हैं और अधिकतर लोगों का रहता है कि सर पीई रेशियो के हिसाब से हम लोग स्टॉक्स को सेलेक्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ ना थोड़ा सा आपको सही सोचना पड़ेगा क्योंकि PE ratio can be one of the factors but it is not not a comprehensive tool to analyse a stock. ये सिर्फ एक हिस्से को दिखाता है। अगर देखिए पीई रेशियो के साथ में आप पीईजी रेशियो को मिला देते हैं तो आपको ज्यादा अच्छी पिक्चर मिलती है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि स्टॉक की प्राइस तेज भाग रही हो और उसकी कमाई यानी उसका प्रॉफिट कम भाग रहा हो, वो चीज जो देखना जरूरी है, ठीक है। सो अब वो ऐसा एनालिसिस कैसे करते हैं, उसमें कौन-कौन सी चीजें ध्यान रखते हैं और आप अपने प्रॉपर एनालिसिस को आसानी से कम से कम टाइम में कैसे कर सकते हैं। अगर देखिए आप ये सारी चीजों में इंटरेस्टेड है ना तो इसके लिए हम लोग ना लाइव सेशंस करवाते हैं और साथ में एक मैंने 30 मिनट्स का एक कोर्स बना रखा है आपके लिए, जो मेरे मित्र हो आप इसलिए फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दिया जाएगा। लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, वहां ज्वाइन करिए, आप हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बनेंगे, एक आ, हमारी टोली है मित्रों की, हजारों इन्वेस्टर्स की, उसका हिस्सा बनेंगे और आपसे हमारी लाइव कनेक्शन बैठेगा। आप लाइव सेशंस कंडक्ट करेंगे तो आप जब चाहें उसमें ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए अगला लाइव सेशन कब होने वाला है, तो जैसे इंफॉर्मेशन मिलेगी ज्वाइन करिए और सीखिए कि स्टॉक को एनालाइज कैसे करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देखते हैं कि यहां पर कंपैरिजन में नेक्स्ट पॉइंट कौन सा है, ठीक है। तो तीसरी चीज, तो यहां पीई रेशियो के हिसाब से EIH होटल को मार्क्स ज्यादा मिलते हैं। बुक वैल्यू के हिसाब से बात करें तो बुक वैल्यू लगभग आप मान करके चलिए सबकी अलग अलग है, लेकिन इसको अभी ज्यादा कंसिडर करने के बजाय हम लोग डिविडेंड की बात करें तो Lemon Tree and Mahindra Hotels ने तो डिविडेंड दिया ही नहीं है जी साहब, बाकी डिविडेंड दे रही है, दोनों ने 0.267 के आसपास दिया है। ये पर इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है ये दोनों, दीज आर मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो देखिए कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड किसने ज्यादा दिया है और सबसे बड़ी बात है रिटर्न ऑन इक्विटी ROE किसने ज्यादा दिया है। अब ROE ना हमसे डायरेक्ट कनेक्टेड रहता है क्योंकि इन्वेस्टर्स को ROE से ज्यादा मतलब होता है, हमारे आपके जैसे इन्वेस्टर्स को। तो यहां देखिए तो सबसे ज्यादा ग्रोथ किसमें नजर आई है? महिंद्रा हॉलीडेज में। अच्छा, उसकी वजह भी है दोस्तों, इन्होंने ना मार्केटिंग और ब्रांडिंग पे बहुत पैसा खर्च किया। आपने देखा होगा टीवी पर महिंद्रा हॉलीडेज के बहुत ऐड आते हैं, अलग-अलग टाइप की मेंबरशिप्स हैं इनकी, अलग-अलग टाइप के इनके पैकेजेस बने हुए हैं। So that is good. Secondly, अगर आप कैपिटल एम्प्लॉयड के हिसाब से देखें तो यहाँ पर EIH hotel is also doing good, तो यहाँ बाजी मार दे जाते हैं ये दोनों स्टॉक्स। ठीक है, आगे चलते हैं, डिविडेंड पे आउट रेशियो के हिसाब से देखें तो लगभग इन्होंने दोनों का कंपनीज का है, बीच वालों ने डिविडेंड दिया ही नहीं है तो इसकी तो बात ही क्या करनी। अब बात करते हैं बिजनेस में कहाँ क्या चल रहा है इनके। सो बिजनेस का पता पड़ता है दोस्तों सेल्स ग्रोथ से और प्रॉफिट ग्रोथ से। अब देखिए, कोई कंपनी का पहला टारगेट क्या होता है? सेल्स बढ़ाना। दूसरा टारगेट क्या होता है? उस सेल्स से प्रॉफिट ज्यादा बढ़ाना, कि सेल तो उतनी हो रही है, एक बिस्किट के पैकेट पे हम टेन रुपीज की जगह पर मान लीजिए टेन रुपीज का पैकेट है, आज मान लीजिए एच यू एल उसके ऊपर एक रुपया कमाती है। कल को अगर उसने अपना रॉ मटेरियल सस्ते में खरीदा या फिर अपने प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ा दी उसने ब्रांडिंग वगैरह करके, तो वो दस रुपए के पैकेट पे एक की जगह दो रुपए कमाएगी। तो काइंड ऑफ प्रॉफिट की growth is also equally important, I should say more important. चलिए अब बात करें यहाँ पर तो सेल्स ग्रोथ के हिसाब से हम देखें तो नंबर वन पे चल रही है भाई साहब लेमन ट्री होटल, इसको छोटी साइज का भी फायदा मिलता है। लेकिन अगर प्रॉफिट की बात करें तो ओवरऑल लीडर है आज भी इंडियन होटल्स, 35% प्रॉफिट ग्रोथ है इसकी फाइव इयर्स में। तो ये वो लेजेंड है, इतना बड़ा ग्रुप है कि इसको आ, बीट करना मुश्किल है। और इसी को दोस्तों कहते हैं M O A T, M O A T moat. Moat का मतलब होता है वो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज जो औरों के पास नहीं है। तो जैसे एशियन पेंट के पास है कि डिस्ट्रीब्यूशन सिर्फ उसकी इतनी जबरदस्त है, एच यू एल के पास डिस्ट्रीब्यूटर है, ब्रांड्स है, तो आज कोई नई कंपनी उस इंडस्ट्री में उतरेगी तो उसको बहुत मुश्किल होगा टिक पाना। सेम वे इंडियन होटल्स की साइज इतनी बड़ी है कि उसमें दूसरे कोई सेंधमारी कर पाए वो बड़ा मुश्किल है, डेंट मार पाए कोई competitor, that is very difficult. So <clears throat> यहाँ पूरा मार्क्स आपको मिलेंगे इसको, इंडियन होटल्स को। आगे चलें तो नेक्स्ट देखते हैं, इंडस्ट्री का पी तो सबका सेम है ही। पैग रेशियो, पैग रेशियो के हिसाब से दोस्तों Mahindra holidays is way too expensive, ये बहुत महंगी है, ये 5.8 का पैग रेशियो लेके चल रही है। इसका मतलब दोस्तों ये है या तो इसको अपनी प्रॉफिट बढ़ा करके दिखानी पड़ेगी, भाई आप अर्निंग्स आगे ग्रो करके दिखाओ। अगर आप अर्निंग्स ग्रो करके नहीं दिखा पा रहे हो तो इसका मतलब आपकी सिर्फ प्राइस बढ़ी है, वो भी मार्केट के आ, मार्केट के जो कहते हैं ना एक हवा बन जाती है एक तरह से एडवर्टाइजिंग के थ्रू, तो लोगों ने जबरदस्ती इन्वेस्ट कर दिया, बट you are expensive. ठीक है, अगर इसके हिसाब से देखें पैग रेशियो के हिसाब से E I H is much better placed, यानी कि ये इतनी ज्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, तो ई आई एच को ज्यादा मार्क्स मिलते हैं यहाँ पर। ग्राहम नंबर के हिसाब से तो सब ठीक है। पित्रोस की स्कोर के हिसाब से देखें तो यहाँ ये दोनों स्टॉक्स ज्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं। ई आई एच को टॉप स्लॉट मिलता है, again again E I H nine out of nine के साथ फर्स्ट नंबर पे है, इंडियन होटल सेकंड नंबर पे है इस हिसाब से, बाकी दोनों ठीक ठाक है। नेक्स्ट लेमन ट्री भी अच्छा है, seven is also a good number, but still as compare to these two it is falling behind. Next बात करते हैं, करंट uh, रेशियो तो ज़्यादा मैटर नहीं करेगा क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग कंपनी नहीं है। आगे देखिए ईपीएस, ईपीएस के हिसाब से जाहिर सी बात है अगेन फिर से रैंक कौन कर रहा है, फिर से रैंक कर रहा है आपका EIH। क्यों? क्योंकि ये नंबर वन पे रैंक कर रहा है। रीजन ये है कि ये एक शेयर पे आपको दस रुपए कमा के देता है, सिंपल वर्ड्स में आप ये समझिए, अर्निंग पर शेयर, जबकि आपके लेमन ट्री वन रुपीज एटी सेवन पैसा कमा के देता है। अच्छा, अब ना आप ये पूछोगे, एक चीज हमेशा ध्यान रखना कि जरूरी नहीं है कि आप एक ही फैक्टर को लेकर के कोई कंक्लूजन ले लें कि भाई इसने ये ये इतना कमाया। आपको ना इसलिए स्टॉक्स को ना एक बार शॉर्टलिस्ट करना और उसके बाद उसको लगातार एनालाइज करके फिर धीरे धीरे अपनी पोजीशन बनाना, this is the right strategy. Reason क्या है, आपने ये सोचा कि ठीक है ये वाले फैक्टर पे मान लीजिए ये कंपनी अच्छा नहीं बैठ रही, हो सकता है उसका कहीं और रीजन हो। मान लीजिए वो आज की तारीख में आपको ज़्यादा डिविडेंड नहीं दे रही है, तो हो सकता है कंपनी ग्रोथ पाथ पे चल रही हो, तो वो आपको उसकी एनुअल रिपोर्ट्स को स्टडी करने से पता पड़ जाएगा। तो यहाँ ये पता होना चाहिए कंपनी का बिजनेस एक्चुअली कैसा चल रहा है, और जब ये आप डिकोड करना सीख जाओगे, वो सीख ही जाओगे ना, आप मेरे साथ मेरे मित्र बन के रहोगे, लाइव सेशंस भी अटेंड करोगे तो वैसे ही सीख जाओगे। तो जब आप ऐसा करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में ना एक वो चीज सिग्नल डेवलप हो जाएगा कि हाँ यार इस कंपनी का बिजनेस ठीक चल रहा है, और जिसका बिजनेस ठीक चलेगा उसकी लॉन्ग टर्म में स्टॉक प्राइस की ग्रोथ होनी ही होनी है। ये मान करके चलिए आप कितना ही उठापटक कर लो, कितनी ही चीजें मैनिपुलेट कर लीजिए, बट अच्छी क्वालिटी का बिजनेस लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट देने की पूरी संभावना रखता है। रिटर्न ऑन इक्विटी के हिसाब से देखें तो अगेन यहाँ पर महिंद्रा हॉलीडेज ने रिटर्न ऑन इक्विटी ज्यादा दिया है, लेकिन आप बात करें ये अलग-अलग टाइम फ्रेम में है, क्योंकि आपने ऊपर जो लिया था वो टाइम फ्रेम आरओई वो ज्यादा सटीक है, ये return on equity different time frame के हिसाब से बनाया है, तो बेटर है कि आप इसी को ज्यादा फाइनल माने, ठीक है। तो यहाँ पर महिंद्रा हॉलीडेज ने रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छा दिया है। चलिए अब बात करें तो देखिए एक चीज ये कि कमाई देने के हिसाब से, कमा के देने के हिसाब से महिंद्रा हॉलीडेज ने अच्छा किया है, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं और सस्ते में स्टॉक खरीदना चाहते हैं तो EIH is a good option. अच्छा, आप बात करें अब सेल्स की, तो सेल्स में देखिए सबकी ग्रोथ है, लेकिन मैं ज्यादा लंबा वीडियो ना हो इसलिए सीधे काम की सबसे इंपॉर्टेंट चीजों पे चलते हैं। तो यहां देखिए, अब यहां ना आपको डिफरेंशिएटर साफ दिखेगा कि ये चारों कंपनीज एक ही इंडस्ट्री में, ठीक है। अब आप देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन किसका है सबसे अच्छा, सबसे अच्छा आपका चल रहा है इंडियन होटल, 35% कमा रहे। लेमन ट्री ने 40-50% कमाया, ये ये ज्यादा अच्छा कंटेंडर है। अगर आप बात करें महिंद्रा हॉलीडेज तो ये पिछड़ती जा रही है। अब इसका मतलब ये नहीं हुआ कि महिंद्रा हॉलीडेज कंपनी खराब है, इसका मतलब ये है कि भाई अगर ये सौ रुपये कमाते हैं और उसमें से बाकी सारे लोग मान लीजिए दस रुपए एडवर्टाइजिंग पे खर्च करते हैं तो उनके नब्बे रुपए बचते हैं, ठीक है। लेकिन महिंद्रा हॉलीडेज ज्यादा एड पर खर्च करती है तो मान लीजिए सौ रुपए कमाने पर ये खर्च कर देती है चालीस रुपए, तो अब इसके पास में सिर्फ साठ रुपए बचते हैं। आप समझे, कंपनी में बुराई नहीं है, कंपनी करना क्या चाह रही है उसको ध्यान रखना जरूरी है। तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो ओवरऑल अगर ओवरऑल देखें तो इकतालीस परसेंट के हिसाब से EIH is quite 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 well placed as far as the valuations are considered. And if you want to take a fast growing futuristic company, then I think Mahindra Holidays and Indian Hotels make a lot of sense. Lemon Tree has to prove itself, इसको अपनी छाप छोड़ करके दिखानी होगी। बट हाँ, आप इन चारों स्टॉक्स में नजर बना के जरूर रखिए, क्योंकि आने वाले दिनों में क्या इनमें नए डेवलपमेंट होंगे। जैसे आईटीसी की खुद की एक होटल ब्रांच आने वाली है, तो आईटीसी जब डीमर्ज हो जाएगी, आईटीसी होटल्स अलग हो जाएगा उससे, तब देखते हैं कि वो कैसा चैलेंज आपके सामने रखती है। इस चीज को नजर में रख करके फिर आप अपना डिसीजन ले सकते हैं। यहां मैं दोस्तों आपको ये बताऊं कि ये एक Educational Video है, ये डिस्क्लेमर है हमारी तरफ से कि ये Educational Video है जिसका पर्पस किसी भी हालत में बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन देना नहीं है। इसलिए आप चीजों को सीखें, लॉन्ग टर्म के हिसाब से एक अच्छे इन्वेस्टर बने, यही हमारी कोशिश है। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा आपको, कैसा, कौन सी होटल आपको लगता है कि फ्यूचर में ज़्यादा अच्छा ग्रो कर सकती है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा और अपने जो एनालिसिस है उसको जारी रखिएगा। अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं। और वीडियो लाइक किया क्या, नहीं किया तो भाई लाइक करिए ना, नीचे बटन है, आपके मित्र की इतनी सी बात तो माननी है ना आपको। शेयर करिए दोस्तों सारे लोगों के पास जिनको भी शेयर्स में कंफ्यूजन है, उनको कहीं ना कहीं आपकी शेयर करने से हेल्प मिलेगी। ठीक है, अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।